हेलो फ्रेंट्स आपके अपने यूटूब चैनल बिल क्लासिद में आपका हद्दिक स्वागत है यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखें आज हम बात करेंगे कवर सी के बारे में कैस की डोजेट है किन-किन बिमारियों में दे सकते हैं किन कानमस दे सकते हैं इसके बारे में बात करेंगें कवर सी विटामिन सी मुक्यत है लो इम्मूनिटी यानि लो इम्मूनिटी कमजोर पशू के अंदर दे सकते हैं या पशू जो गाई भैसे ब्यानि के बाद जो बचडा खड़ा नहीं हो रहा उस स swatchदा में हम दे सकते हैं। या पशू की वीकनेस आ जाए पशू एक्तम कमजोर हो जाए उस वस्ता में दे सकते हैं। यहां एक बग कई बार देखा गया पशों के बाल निरंतर जड़ते रहते हैं उस वस्ता में हम कवर्षी दे सकते हैं बच्छडा बहुत ज़्यादा कमजोर हो दो तीन दिन तक खड़ा ही नहीं हो उस वस्ता में हम कवर्षी देंगे तो बहुत जल्दी बच्छडा वह खड़ा हो जाएगा कुत्तों के अंदर देखा कि पार्वा आ जाता है सबसे खतरनाक बिमारी होती है जिसे बोलते हैं पार्वा उस सवस्ता में हम कवर्षी की 20 अमल सुबह 20 अमल दुबहर और 20 अमल साम को पिलाएंगे तो पार्वा के अंदर डोग 100% ठीक हो जाएगा बीना किसी इन्जेक्शन क कई बार देखा है बकरियों के अंदर बेड़ बकरियों के अंदर आपर आ जाता है उस वस्ता में पसुक अपने जो बेड़ बकरिये वह नाड निचे डाल देते हैं जमीन के अंदर या पसुक मनने के वस्ता में हो जाता है उस वस्ता में हम कवर्षी एक साथ दो वोतल पि मिल जाएंगी, जिससे आप किसी भी पसु चिकिस्ट को बुला कर उसको इलाज करवा सकते हैं तंदुरू निक टोनिक है, बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है या पसु की मस्टाइटिस हो जाए गाई भी इसके अंदर उसके अंदर भी इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है तिन दिन तक सोमल सुबह, सोमल दुबहर और सोमल साम को तिन दिन तक कंटूनु देंगे पसु को 100% फाइदा होगा पूर वीक्नेस में बच्छडा मर जाए उस वस्ता के अंदर, कमजोरी के अंदर या स्टेस के अंदर चला जाए बसु बार बार हापता है उसके वस्ता में चला जाए उस वस्ता में भी हम याद दे सकते हैं